दोस्तों इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का पांच बड़े ही मजेदार सवाल जो जीवन बनाने में आपकी मदद करेगी और हर बीमारी से लड़ने की क्षमता रखेगी आप में और रहेगी। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए इस कमाल के वीडियो को अभी और इस वक्त शुरू करते हैं अच्छा जानकारी के लिए। दोस्तों सवाल नंबर एक, साल में एक दो बार गुलाब की पत्ता खाने से कौन बीमारी शरीर में नहीं होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है दिल में बीमारी नहीं होती है, यानी दिल की धड़कने वाला बीमारी, हार्ट अटैक की बीमारी, ये सब प्रॉब्लम नहीं होती है। एक दो बात पाता गुलाब की सिर्फ आप अगर चबा करके खाते हैं तो ये बीमारी नष्ट हो जाएगी, ये बात आप लोग याद रखिएगा। दोस्तों सवाल नंबर दो, पेट में गोला क्यों बन जाता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों, कि अच्छा जानकारी हमेशा मिलती रहे आप लोग के पास। दोस्तों इसका सही आंसर है काला नमक और नींबू नहीं मिलाकर खाने के कारण जो है पेट में गोला, पेचिश, गैस बनने की संभावना बना रहता है। इसीलिए इन सभी बीमारियों से बचना है तो आप लोग काला नमक और नींबू मिलाकर ज़रूर थोड़ा-थोड़ा खाएं और चूसें। दोस्तों सवाल नंबर तीन, सबसे ज़्यादा विटामिन क्या चीज़ में मिलती है हम लोगों को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है सबसे ज़्यादा विटामिन मिलती है हॉर्लिक्स में, दूध में और मूंगफली में भी ज़्यादा मिलती है विटामिन। इसीलिए हॉर्लिक्स दूध कमज़ोर लोगों को ज़रूर खाना चाहिए। परिवार में कोई भी व्यक्ति कमज़ोर है उसको हॉर्लिक्स और दूध खूब खिलाना चाहिए दोस्तों, कि सेहत बन जाए। सवाल नंबर चार, मौसमी का जूस पीने से कौन-कौन बीमारी शरीर से मिट जाती है और नहीं होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी के लिए। दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है मौसमी का जूस पीने से दाद, खाज, खुजली जैसे भयंकर से भयंकर बीमारी नहीं होती है और खून भी साफ रहता है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो ऐसे ऐसे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा कि अच्छा अच्छा जानकारी हमेशा मिलती रहे। दोस्तों सवाल नंबर पाँच, नींबू पानी चीनी का सेवन कब करना चाहिए हम लोगों को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त तुरंत कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों दोस्तों इसका सही आंसर है किसी भी मौसम में जब शरीर में गर्मी महसूस हो तो सेवन करना चाहिए चीनी पानी नींबू का। चीनी पानी नींबू का सेवन करने से शरीर की गर्मी मिट जाती है और पेट में गैस भी बनता होगा वो भी मिट जाती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।